नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, computer basics के कुल पाँच वीडियोज़ पहले अपलोड हो चुके हैं। ये इस क्रम में छठा वीडियो है। तो देखते हैं इसमें कैसे क्वेश्चंस हैं। फ्रेंड्स, आप खुद से भी प्रैक्टिस कीजिए, खुद से भी आंसर देने की कोशिश कीजिए, कागज़ पेन लेकर बैठ जाइए। तो पहला क्वेश्चन रहेगा, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम किस कंपनी ने विकसित किया है? तो इस कंपनी का नाम है फ्रेंड्स गूगल। गूगल ने इसको विकसित किया है एंड्रॉयड। जो आजकल आप फ़ोन रखते हैं वो सभी के सभी एंड्रॉयड फ़ोन हैं, टच स्क्रीन वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कमेंट्स में लिखते जाइए इनके आंसर यदि आपके पास कागज़ पेन नहीं है तो। computer पर अपने कार्य को सेव करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स, कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं computer पर अपने कार्य को सेव करने के लिए? तो सेव कैसे लिखते हैं? एस ए वी ई। तो इस एस से ही एक की बनती है, ये कंट्रोल प्लस एस दबा के सेव कर सकते हैं अपने का, कार्य को। Next, Microsoft Word, M S Word का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? तो friends, dot X L S ये एक्सटेंशन नेम होता है किसका? एम एस एक्सेल का। एक्सेल का ये एक्सटेंशन नेम होता है, फाइल एक्सटेंशन नेम। और डॉट टी एक्स टी ये नोटपैड का होता है फ्रेंड्स। और dot D O C X ये होता है एम एस वर्ड का। और यदि एक्स न लिखा है डॉट डी ओ सी, ये भी एम एस वर्ड का ही एक्सटेंशन नेम होता है। तो फ्रेंड्स, यदि ऑप्शन में इस तरह लिखा मिले तो ये भी सही होगा। प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की कौन सी है? शॉर्टकट कुंजी कौन सी है प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए? यदि आप कंट्रोल प्लस पी दबाएंगे तो उसके बाद वहाँ से आप कंट्रोल प्रिंट प्रीव्यू सेलेक्ट कर सकते हैं ऑप्शन को, लेकिन उससे पहले ही आप प्रिंट प्रीव्यू में सीधे जा सकते हैं। किससे? कंट्रोल प्लस एफ टू दबा के। एक फंक्शन की दबानी पड़ेगी कंट्रोल के साथ में, कौन सी? F two. स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। तो फ्रेंड्स, कौन सा है स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का उदाहरण? ये है फ्रेंड्स एम एस एक्सेल। इसमें सेल्स होती हैं, काफ़ी सारी छोटी छोटी सेल्स, कैलकुलेशन वगैरह गणित से संबंधित कार्यों के लिए एम एस एक्सेल का प्रयोग करते हैं। और एम एस पावर पॉइंट होता है फ्रेंड्स प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, याद रखें ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए आप क्या विकल्प चुनेंगे? तो परमानेंटली फ्रेंड्स उस टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए कौन सा ऑप्शन चुनेंगे? Cut and paste.
कट करके उसको उस जगह से परमानेंटली दूसरी जगह पर पेस्ट स्थापित कर देंगे। और कॉपी करने पर फ्रेंड्स, कॉपी करने पर भी वो दूसरी जगह पर चला जाएगा, लेकिन वो ओरिजिनल कॉपी उसकी नहीं जाएगी, ओरिजिनली वो नहीं जाएगा, सिर्फ उसकी फ़ोटोकॉपी जाएगी। ये ध्यान रखिए फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पीकर किस तरह का डिवाइस है? तो स्पीकर क्या है फ्रेंड्स, हमें आवाज़ निकालता है स्पीकर, तो वो आउटपुट डिवाइस है। हमें पिक्चर, पिक्चर्स दिखाता है यानी फ़ोटो दिखाता है मॉनिटर, वो भी आउटपुट डिवाइस है। और हमें हार्ड कॉपी देता है कौन, प्रिंटर, वो भी आउटपुट डिवाइस है। तीनों के तीनों आउटपुट डिवाइस हैं। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> फॉर्मेटिंग टूल बार में सबसे छोटा तथा सबसे बड़ा फॉन्ट साइज क्या होता है? तो फ्रेंड्स फॉर्मेटिंग टूल बार में सबसे छोटा और सबसे बड़ा फॉन्ट साइज होता है आठ और बहत्तर। सबसे छोटा फॉन्ट साइज क्या, क्या होता है, आठ, और सबसे बड़ा फॉन्ट साइज होता है बहत्तर। फॉन्ट साइज का मतलब है फ्रेंड्स जो अल्फ़ा जो आप लिख रहे हैं, जैसे कि ये मैंने लिखा है, इसको और छोटा करना है तो उसमें आठ पे जाके कर सकते हैं, और यदि और बड़ा करना है तो जितना बड़ा बेहतर तक, बेहतर तक बड़ा कर सकते हैं। यानी इसको यदि पचास कर दें तो ये इतना बड़ा हो जाएगा, ये जो मैंने लिख रखा है ये वाला जो मैंने लाइनें लिख रखे हैं इनका साइज होता है। तो फ्रेंड्स एक सौ इक्यानवे के में नीचे गलती से बी लिख दिया है तो यहाँ पर ए कर लें, ध्यान रखें फ्रेंड्स एक सौ इक्यानवे में बी की जगह ए आएगा। जब भी आपको PDF मिले तो ध्यान रखें इस बात को। मदरबोर्ड पर वैसे PDF में मैं सही कर दूंगा आपके लिए। मदरबोर्ड पर डाटा एक स्थान से दूसरे स्थान पर किस माध्यम से ट्रैवल करता है? तो मदरबोर्ड पर फ्रेंड्स किस माध्यम से ट्रैवल करता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर? बस के माध्यम से, B U S, universal serial bus, bus के माध्यम से ट्रैवल करता है मदरबोर्ड पर। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एटीएम मशीन का डिस्प्ले क्या होता है? तो फ्रेंड्स एटीएम मशीन का डिस्प्ले, एटीएम की फुल फॉर्म होती है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। इसका डिस्प्ले किस तरह काम करता है? इनपुट डिवाइस का भी काम करता है और आउटपुट डिवाइस का भी, दोनों का कार्य करता है ये। इनपुट डिवाइस का किस तरह से है, जिस तरह फ़ोन की टच स्क्रीन होती है, वो टच स्क्रीन क्या होती है, इनपुट डिवाइस का काम करती है, उसमें डाटा डाल सकते हैं, यानी माउस वगैरह का, माउस कीबोर्ड का काम भी वो स्क्रीन ही कर लेती है एटीएम मशीन की। और वो हमें रिजल्ट भी उसी स्क्रीन के माध्यम से दिखता है, जो भी हम डाटा डालते हैं उसका रिजल्ट, यानी आउटपुट डिवाइस मॉनिटर का भी काम कर लेती है। इसी तरह टच स्क्रीन फ़ोन में टच को, टच स्क्रीन किसका काम करती है, इनपुट डिवाइस का। यदि टच हटा दें, ओनली स्क्रीन हो तो वो आउटपुट डिवाइस का।
किसी डॉक्यूमेंट को नए नाम से सेव करने के लिए आप क्या ऑप्शन चुनेंगे? तो किसी भी डॉक्यूमेंट को नए नाम से सेव करने के लिए कौन सा ऑप्शन चुनेंगे? फाइल ऑप्शन में save as, save as option से उसको सेव करेंगे, नए नाम से सेव करने के लिए। ध्यान रखें फ्रेंड्स, सेव एज ऑप्शन को चुनेंगे। नेक्स्ट, इंटरनेट किस तरह के नेटवर्क का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स आपको पता ही होगा तीन तरह के नेटवर्क होते हैं, लैन, वैन और मैन। तो friends WAN wide area network, क्योंकि ये बहुत बड़े क्षेत्र को जोड़ता है, पूरी दुनिया को जोड़ता है ये wide area network. Internet network of networks commonly इसको बोलते हैं इंटरनेट को। और इंटरनेट को एक और नाम देते हैं सूचना राजपथ, यानी इंफॉर्मेशन हाईवे, सूचना राजपथ भी इंटरनेट को बोलते हैं। तो फ्रेंड्स एक सौ पचानवे में सही आंसर रहेगा option C, wide area network. LAN की फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क, मैन की मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, वाइड वैन की वाइड एरिया नेटवर्क। नेक्स्ट है, यदि आप अपना प्रोजेक्ट अपने कर्मचारियों को दिखाना चाहते हैं तो आप कौन सा सॉफ्टवेयर प्रयोग करेंगे? तो फ्रेंड्स अपने कर्मचारियों को दिखाने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाएगा प्रेजेंटेशन के लिए, यानी आपने जो स्लाइड्स बनाई हैं उसकी प्रेजेंटेशन आप दिखाना चाहते हैं तो एम एस पावर पॉइंट का। एम एस पावर पॉइंट किस तरह के सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। इसमें हम जो पिक्चर्स होती हैं उनकी स्लाइड्स बना लेते हैं और उन स्लाइड्स को प्रेजेंटेशन में दिखाते हैं स्लाइड शो में। नेक्स्ट, किसी डॉक्यूमेंट में हाइपरलिंक इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? हाइपरलिंक क्या होता है फ्रेंड्स? हाइपरलिंक वो होता है जैसे मैसेज वगैरह में, व्हाट्सअप मैसेजेस वगैरह में आपको मिलता है, ईमेल वगैरह में, जिसके, जिस लिंक के माध्यम से आप दूसरे लिंक पर जाते हैं, दूसरी वेबसाइट पर, वो होता है हाइपरलिंक। नीले कलर में दिखाई देगा आपको अलग से ही। इसको कंट्रोल प्लस के दबा के हाइपरलिंक इंसर्ट करने के लिए ये शॉर्टकट की होती है। एम आई पी एस का पूरा नाम क्या होता है? तो M I P S friends एक स्पेशल काम आती है, स्पीड मापने में काम आती है, तो ये बहुत यूजफुल है ये फुल फॉर्म आपके लिए। Million interactions per second, million interactions per second, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। और M I P S computer के किस हिस्से की स्पीड मापते हैं? एम आई पी एस में किस हिस्से की स्पीड मापते हैं? सी पी यू की। सी पी यू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये सी पी यू की फुल फॉर्म रहती है। और फ्रेंड्स इसको मेन पार्ट है ये computer का, ब्रेन ऑफ computer, computer का दिमाग भी इसको बोलते हैं।
Next, M S power point में स्लाइड शो को चलाने के लिए किस की का इस्तेमाल करते हैं? कौन सी की शॉर्टकट का काम करती है फ्रेंड्स स्लाइड शो को चलाने के लिए? स्लाइड्स जो हमने बनाई हैं प्रेजेंटेशन में अपने कर्मचारियों को दिखाने के लिए एम एस पावर पॉइंट में उनको चलाने के लिए किस की का इस्तेमाल करते हैं? एफ फाइव। और एफ फाइव की फ्रेंड्स एक और काम आती है, एक और मेन काम क्या है इसका? रिफ्रेश करने में, computer को रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की होती है ये। नेक्स्ट, और फ्रेंड्स एक और मेन पॉइंट मैंने शॉर्ट में लिख दिया है यहाँ। एम एस पावर पॉइंट में प्रोजेक्ट में नई स्लाइड को इंसर्ट किस शॉर्टकट से करते हैं? मान लो आपको नई स्लाइड इंसर्ट करनी है तो कंट्रोल प्लस एम आप दबाएंगे, कंट्रोल प्लस एम के माध्यम से नई स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पेज को प्रिंट करने के लिए हमें किस मेन्यू में आ जाना होगा? तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे मेन्यू होते हैं, तो किसी पेज का प्रिंट निकालने के लिए कौन से मेन्यू में जाना होगा? फाइल मेन्यू में। फाइल मेन्यू में उसका प्रिंट आप डाल सकते हैं, या control plus control plus P दबाकर भी आप, लेकिन आपको ये फाइल मेन्यू ज़रूर याद रख रहना चाहिए। बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जा चुका कि किस प्रिंट का ऑप्शन किस मेन्यू में मिलेगा, वो मिलेगा फाइल मेन्यू में। और कंट्रोल प्लस पी दबाने के बाद उसमें प्रिंट प्रीव्यू भी सेलेक्ट कर सकते हैं। डायरेक्टली प्रिंट लेने के लिए शॉर्टकट होती है control plus P. Friends computer keyboard के आविष्कारक का नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिख दीजिए। और फ्रेंड्स जेम्स गोसलिंग ने किसका आविष्कार किया था, किस किसको किसका विकास किया था जेम्स गोसलिंग ने? दोनों का जवाब जल्दी से कमेंट्स में लिख दीजिए। और जी पी आर एस की फुल फॉर्म क्या होती है ये भी कमेंट्स में लिख कर बताइएगा। फ्रेंड्स PDF के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए और वहाँ पर computer लिख के आप सर्च करेंगे तो ये सारी PDF आपको मिल जाएंगी। फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर।